Hello friends, welcome to A S smart classes. और आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं सीटेट के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो पिछली परीक्षा में कई बार रिपीट हो चुके हैं। तो सबसे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें, हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ही वीडियो देखना प्रारंभ करें। चलिए आज का आपके सामने पहला प्रश्न आ चुका है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता प्रतिभावान शिक्षार्थी की है? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यदि कक्षा में गतिविधियां अधिक चुनौतीपूर्ण होती हैं तो वह अपने आप को शिक्षार्थी कम प्रेरित अनुभव करता है और ऊब जाता है, उन चुनौतियों से ऊब जाता है जो गतिविधियां चल रही हैं क्लास में, तो वो उन चुनौती से ऊबता हुआ महसूस करता है अपने कारण शिक्षार्थी। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षिका प्राथमिक कक्षा में प्रभावी अधिगम को बढ़ा सकती है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, विषय वस्तु को विद्यार्थी के जीवन से संबंधित करके। ठीक है, विषय वस्तु मतलब कि जो पाठ पढ़ा रही है, जो टॉपिक शिक्षिका क्लास में पढ़ा रही हैं, तो वो टॉपिक विद्यार्थियों के जीवन से संबंधित या रिलेट कर कर पढ़ाना शुरू करती हैं तो वह अधिगम को और प्रभावशील बना सकती हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आई अधिगम। तो अधिगम क्या है? अधिगम एक प्रक्रिया है। ठीक है, अधिगम एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा अभ्यास के आधार पर व्यवहार में परिवर्तन संभव है और शिक्षिका इसी का उपयोग कर कर कक्षा में विषय वस्तु को विद्यार्थी विद्यार्थियों के जीवन से रिलेट कर कर या संबंधित कर कर अधिगम को प्रभावशील बना सकती हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों के बारे में निम्नलिखित कथनों में से सही है कौन सा इनमें से सही है जो कथन दे रखे हैं। जैसे कथन पढ़ लेते हैं, बच्चे जानकारी निष्क्रिय प्राप्त करता है, बच्चे समस्या समाधान करता है, और ऑप्शन सी है बच्चे वैज्ञानिक शोध करता है, और ऑप्शन डी है बच्चे पर्यावरण के सक्रिय अवशेषक हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, वी, सी और डी। तो यहाँ पर वी, ऑप्शन सी और ऑप्शन डी, तो ये तीनों सही कथन है बच्चों से संबंधित। ठीक है, तो बच्चे समस्या समाधान करता है, बच्चे अपनी समस्या का समाधान करता भी खुद ही होते हैं, और बच्चे वैज्ञानिक शोध करता है मतलब कि चंचल होते हैं तो नई नई खोजें या नए नए काम करने में उनकी रुचि होती है। और, और नेक्स्ट है बच्चे समा पर्यावरण के सक्रिय अवशेषक हैं। ठीक है, ये क्लियर हो गया पॉइंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत लंबा है, विद्यार्थियों के संप्रत्याहारात्मक विकास को प्रोत्साहन देने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि सर्वप्रभावी है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, विद्यार्थियों को बहुत से उदाहरण देना और उनके तर्क शक्ति का उपयोग करके प्रोत्साहित करना चाहिए। मतलब कि बहुत विद्यार्थी अगर कोई शिक्षिका या शिक्षक है वो क्लास में पढ़ा रहा है तो वो जितने ज़्यादा उदाहरण हो सके विद्यार्थियों को दे और उनकी तर्क शक्ति को और प्रोत्साहित मतलब और सोचने की क्षमता विकसित करे, जिससे संप्रत्यात्मक संप्रत्यात्मक विकास अधिक प्रभावीशील हो सके। ठीक है ना? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक विद्यालय के बच्चे उस वातावरण में सबसे प्रभावी ढंग से सीखेंगे। अब प्राथमिक विद्यालय आजकल के कैसे हो रहे हैं आप जान ही सकते हो, ठीक है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, जहां उनकी संवेगात्मक आवश्यकताओं की पूर्ति और उन और वह अनुभव करते हैं कि वे महत्वपूर्ण हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आती है कि वह अनुभव करें कि वो महत्वपूर्ण है, मतलब कि विशेष हैं, पर्टिकुलर जगह के लिए वो विशेष हैं यहाँ जहाँ वो अध्ययन करने जाते हैं। जैसे प्राथमिक विद्यालय हो गया या जूनियर विद्यालय हो गया, वहाँ पर वो अध्ययन करने जा रहे हैं तो उनको महत्वपूर्ण समझा जाए। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, जहाँ उनकी संवेगात्मक आवश्यकता की पूर्ति हो और वह अनुभव करते हैं कि वह महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो प्राथमिक बच्चे, प्राथमिक विद्यालय के बच्चे उस वातावरण में सबसे प्रभावी ढंग से सीखेंगे जहां उनको महत्वपूर्ण समझा जाएगा और उनकी संवेगात्मक विकास की आवश्यकताओं की पूर्ति होगी। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को ऐसा क्या कहे कि उन्हें भीतरी प्रेरणा के साथ कार्य करने के लिए प्रोत्साहित कर सके? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, इसे करने की कोशिश करो और तुम सीख जाओगे में विद्यार्थी की आंतरिक प्रेरणा है, जबकि किसी से पहले कार्य समाप्त कर प्रेरित करने में कार्य करने वाला बाहरी व्यक्ति प्रेरणा के रूप में कार्य कर रहा है। ठीक है, बहुत ही लंबा था आंसर, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट है, शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को अध्ययन करने के लिए आंतरिक रूप से प्रेरित करने के लिए कैसे प्रोत्साहित कर सकती है? पिछली जैसा ही था। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, व्यक्तिगत लक्ष्य निर्धारित करने और उसमें निपुणता पाने, मतलब कि लक्ष्य को प्राप्त करने में उन्हें मदद कर सकती है। बालक को उसके निर्धारित व्यक्तिगत लक्ष्य को पूरा करने और उसमें निपुणता पा लेने में शिक्षिका विद्यार्थी को आंतरिक रूप से उत्प्रेरित कर सकती है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बच्चा खिड़की के सामने एक कौवे को उड़ता हुआ देखता है और कहता है एक पक्षी, इससे बच्चे के विचार में क्या पता चलता है? तो आपके सामने तीन ऑप्शन दे रखे हैं। ऑप्शन वन है बच्चे की स्मृतियां पहले से भंडारित होती हैं। ऑप्शन दो है बच्चों में पक्षी का प्रत्यय विकसित हो चुका है। और ऑप्शन तीन है बच्चे अपने अनुभव बताने के लिए भाषा के कुछ उपकरण का विकास कर लिया है। ठीक है, भाषा के कुछ उपकरण का विकास कर लिया है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन टू, मतलब कि ए, बी और सी, यह तीनों आंसर राइट हो जाएंगे कि बच्चों की स्मृतियां पहले से भंडारित होती हैं, बच्चों में पक्षी का प्रत्यय विकसित हो चुका है और बच्चे ने अपने अनुभव को बताने के लिए भाषा के कुछ उपकरण का विकास कर लिया है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं, बहुत से यही प्रश्न बहुत सी किताबों में ऑप्शन ए राइट दे रखा है, ऑप्शन बी भी राइट है। अगर एक ऑप्शन दे रखा है तो वही राइट होगा, अगर तीनों एक साथ दे रखे हैं तो ये सारे तीनों राइट होने चाहिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रारंभिक कक्षा में प्रभावशील शिक्षक का उद्देश्य विद्यार्थियों को प्रेरित करना होना चाहिए। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, सीखने के लिए जिससे वे जिज्ञासु बने और सीखने के लिए ही सीखना पसंद करें। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यही आती है कि शिक्षक है जो किसी विद्यालय में पढ़ा रहा है प्राथमिक कक्षा में, तो उसका मुख्य उद्देश्य यही होना चाहिए कि जो विद्यार्थी उनसे पढ़ रहा है तो वो सीखने के लिए ही, जिससे जिससे बालक सीखने के प्रति जिज्ञासु बने रहें और नई-नई बातें सीखना पसंद करें। यही एक प्रभावशील शिक्षक का उद्देश्य होना चाहिए विद्यार्थी के प्रति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण प्रभावशील विद्यालय की प्रथा का है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, व्यक्ति सापेक्ष अधिगम। ठीक है, व्यक्ति के सापेक्ष अधिगम विद्यालय की प्रथा का हिस्सा है, प्रभावशील प्रथा, प्रथा का हिस्सा है। इस प्रथा में प्रत्येक व्यक्ति एक अलग तरीके से सीखता है तथा सीखने की शैली भी अलग-अलग होती है। ठीक है ना, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो नेक्स्ट है, विकास का सिरपदाभिमुख सिद्धांत का उल्लेख करता है कि विकास किस प्रकार आगे बढ़ता है। बहुत ही सारा प्रश्न है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। बताइए कमेंट बॉक्स में इसका आंसर। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, सिर से पैर की ओर। ठीक है, सिर से पैर की ओर होता है विकास का सिरपदाभिमुख सिद्धांत, यही इसकी व्याख्या करता है या यही इसका उल्लेख है, ना कि भिन्नों से एकीकृत कार्य की ओर, ग्रामीण से शहर की ओर, ना सामान्य से विशिष्ट की ओर। तो राइट आंसर अपना हो जाएगा ऑप्शन बी, सिर से पैर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा विकास के लिए सबसे संवेदनशील समय निम्नलिखित में से कौन सा है? तो सबसे सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रारंभिक बचपन का समय। ठीक है, प्रारंभिक बचपन का जो समय होता है वो भाषा विकास के लिए सबसे संवेदनशील समय माना गया है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा समाजीकरण के लिए गौण वाहक हो सकते हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, विद्यालय और पास पड़ोस के लोग समाजीकरण के लिए गौण वाहक का कार्य कर सकते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, विद्यालय और परिवार के निकटतम सदस्य समाजीकरण के गौण वाहक हो सकते हैं। बालक के समाजीकरण की प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है। ठीक है, बालक की जो समाजीकरण की प्रक्रिया होती है वो निरंतर चलती रहती है, जो परिवार से ही आरंभ हो जाती है और बालक परिवार के सदस्यों से अंतःक्रियात्मक संबंध स्थापित करके व्यवहार करता है। ठीक है, ये इसका स्पष्टीकरण मैंने आपको दे दिया। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट है, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण है।
तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, सामाजिक अन्योन्य क्रिया। ठीक है, ये लेवर वाइगोत्स्की के अनुसार संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण है। इनका मानना है कि बालक के संज्ञानात्मक विकास में समाज एवं सांस्कृतिक संबंधों के बीच संवाद एक महत्वपूर्ण आयाम है। यह बालक के ज्ञान का निर्माण करता है। ठीक है, यह इनका मानना है। बिल्कुल स्पष्टीकरण मैंने आपको दे दिया, तो यहीं पर वीडियो खत्म होती है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ठीक है, तो अभी बिल्कुल पहली क्लास थी, नेक्स्ट क्लास आप बता दें नीचे कमेंट बॉक्स में किस सब्जेक्ट मतलब कि किस टॉपिक पे चाहिए, उस पर मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब take care, God bless you all.